Namaskar Sathiyon, मैं Rajendra Mandloi फिर से आपके सामने नया वीडियो लेकर आया हूँ। class 10th की exercise हम कर रहे हैं टेक्स्ट बुक की। तो अभी तक हमने लेसन नंबर 8 तक की exercise की थी और अभी जहाँ तक मुझे जानकारी मिली है कि लेसन नंबर 9 और 10, 9 और 10 को अभी 2020-21 के लिए डिलीट कर दिया गया है, है ना। और यदि कोई दूसरा आदेश आता है कि उनको पढ़ाया जाएगा या उससे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर आएंगे तो हम फिर से आपको उनको कंप्लीट करा देंगे। ठीक है दोस्तों, फिलहाल हम उनको छोड़ रहे हैं और आपका लेसन नंबर 11 जो है इसकी हम फिलहाल exercise कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप हमारे इन वीडियोस को आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव, क्लासमेट्स के पास शेयर करें और पिछले वीडियोस यदि आपने नहीं देखे हैं तो उन वीडियोस को आप ज़रूर देखें। चलिए, लेसन नंबर 11 आपकी एक पोएम है और इसका टाइटल है wind. wind का अर्थ होता है हवा। पहला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, who takes the kites high? पतंग को ऊपर कौन लेके जाता है? जैसे पतंग उड़ती है तो हम कहते हैं कि पतंग ऊपर जा रही है, पतंग नीचे आ रही है, तो किस कारण की वजह से होती है? The wind takes the kites high, हवा पतंग को ऊपर लेकर जाती है। क्वेश्चन नंबर 2 की ओर चलें। What does the wind always do? हवा हमेशा क्या करती है? The wind blows all the day singing loudly. हवा दिन भर बहती रहती है और ज़ोर ज़ोर से गाती है, मतलब ज़ोर ज़ोर से इसकी आवाज़ भी आती है, कभी आती है कभी नहीं आती है। <clears throat> अगला है how does the wind work? हवा कैसे कार्य करती है? The wind works by hiding itself. हवा छुप कर कार्य करती है, मतलब हवा दिखाई नहीं देती है। हमें कब पता चलता है कि हवा है? जब वो हमें पुश करती है, पेड़ों की पत्तियां हिलते हुए दिखती है या कुछ आवाज़ आती है। अगला है what does the poet want to know about the wind? हवा के बारे में लेखक क्या जानना चाहता है, कवि क्या जानना चाहता है? The poet wants to know the wind is a beast or a child like him. Poet जानना चाहता है कि क्या हवा जो है किसी बड़े खतरनाक जानवर की तरह है या फिर किसी मासूम बच्चे की तरह है। क्वेश्चन नंबर 5 है what does the poet ask in stanza, in the last stanza? आखिरी स्टेंजा में या आखिरी पैराग्राफ में कवि क्या पूछता है, क्या कहता है? In the final stanza the poet wants to know if the wind is stronger, stronger than him और just a child like him. मतलब ये हमसे कहीं ज़्यादा ताकतवर है या मेरे ज-, किसी मासूम बच्चे के जैसी है। कौन? wind. अगला क्वेश्चन है लॉन्ग टाइप क्वेश्चन में पहला है what are the types of works of the wind as described in the poem. इसकी थीम बताना है, मतलब कविता में हवा कितने प्रकार के कार्य करती है उनका वर्णन करना है।
In the poem the wind is described as doing as lot of works. कविता में हवा के द्वारा किए गए करीब कई कार्यों का वर्णन है, जैसे it tosses the kite high, यह पतंग को ऊपर आकाश में लेकर जाती है, and blows the bird about the sky, पक्षियों को भी ऊपर हवा की वजह से पक्षी ऊपर उड़ पाते हैं। It pushes अस, यह हमें पुश करती है, एंड कॉल्स हिम टू, और पुकारती भी है। कौन पुकारती है? हवा। क्वेश्चन नंबर टू है लॉन्ग टाइप में, what does the poet wants to know about the blower the wind. कवि ब्लोअर द wind के बारे में क्या जानना चाहता है? The poet wants to know whether the blower the wind is young और ओल्ड, कि ब्लोअर द wind है वह युवा है या फिर ओल्ड है, बूढ़ा है, यह कवि जानना चाहता है। ठीक है दोस्तों, तो ये, अ, poem number 11, chapter number 11 आपका था, class tenth, class 10th MP board English की हम बात कर रहे हैं। तो पिछले वीडियोस यदि आपने नहीं देखे हैं तो उन वीडियोस को आप ज़रूर देखें, साथ ही आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव, क्लासमेट्स के पास हमारे इन वीडियोस को शेयर करना ना भूलें। Thank you very much for watching. Stay home, stay safe and please please take care of yourself.